हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे mann whitney u test क्या होता है और इसके न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए कौन-कौन से स्टेप्स हमें फॉलो करने होते हैं। स्टेप्स बताने के बाद इस वीडियो में मैं एक Numerical Example भी आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा, तो लास्ट तक इस वीडियो को ज़रूर देखें अगर आपको mann whitney u test के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करना सीखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और जानते हैं mann whitney u test क्या होता है। तो दोस्तों, mann whitney u test एक non parametric test है जिसका यूज़ करके हम दो independent ग्रुप डिज़ाइन के जो डेटा होते हैं उसको एनालाइज करते हैं। और ये हम कब यूज़ करते हैं? जब measurement एटलीस्ट ऑर्डिनल हो। Mann Whitney U test analyse करता है Experimental और Control ग्रुप के बीच में जो degree of separation है, या आप कह सकते हैं अमाउंट ऑफ overlap, कितना overlap कर रहा है डेटा, उसको एनालाइज करता है। अगर हम इसमें बात करें hypothesis की, नल और अल्टरनेट hypothesis की, तो इसमें null hypothesis में हम अज्यूम करते हैं कि जो दो सेट ऑफ scores हैं, यानी कि E and C, E means Experimental और C means Control, तो Experimental और Control ग्रुप के जो scores हैं वो सैंपल सेम population से हैं और इसलिए जो दो सेट ऑफ scores हैं वो एक दूसरे से systematically डिफर नहीं करते। क्यों? क्योंकि sampling जो है वो random sampling है। बात करते हैं alternative hypothesis की, तो alternative hypothesis ये स्टेट करता है कि दो सेट ऑफ scores आपस में डिफर करते हैं और अगर अल्टरनेटिव directional है या one-tailed है, ये फर्दर आपको बता सकता है डायरेक्शन ऑफ डिफरेंस, मतलब Experimental scores वो systematically higher है या लोअर है Control ग्रुप के स्कोर से। इस टेस्ट का यूज़ करके जो हम स्टैटिस्टिक कैलकुलेट करते हैं वो या तो यू होता है या यू डैश होता है। इसमें दो ही चीज़ें हो सकती हैं, यू या यू डैश। इसमें यू वन होता है, यू वन क्या होता है? The number of E is less than C, मतलब Experimental scores कितना कम है Control स्कोर से। वैसे यू टू इसका अपोजिट होगा, number of C's less than E's, and उसके बाद यू और यू डैश। यू होगा the smaller of two values calculated above, इन दोनों में से जो छोटी वैल्यू होगी Experimental या Control में से वो यू होगा, और जो लार्जर वैल्यू होगी वो यू डैश। तो ये तो हमने ब्रीफ में समझा mann whitney u test के बारे में। अब चलिए देखते हैं यू टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए कौन-कौन से स्टेप्स हमें फॉलो करने होते हैं। इसमें बेसिकली सिक्स स्टेप्स हम फॉलो करते हैं। स्टेप वन, स्टेप वन में हम क्या निकालते हैं? रैंक ऑफ डेटा। जो अलग-अलग groups हैं उसको साथ में लेके हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में रैंकिंग करते हैं scores की। वन रैंक जो होगा वो लोवेस्ट स्कोर का होगा और हाईएस्ट रैंक होगा हाईएस्ट स्कोर का। सेकेंड स्टेप में हम स्मॉलर सैंपल के रैंक को फाइंड करते हैं और थर्ड स्टेप में लार्जर सैंपल के रैंक को फाइंड करते हैं।
अब ये सारे स्टेप्स होने के बाद स्टेप फोर हमारा होता है। स्टेप फोर में हम क्या करते हैं, स्टेप फोर में you find करते हैं और यू डैश फाइंड करते हैं। इसके लिए हमें फार्मूला अप्लाई करना होता है। तो चलिए देखते हैं फार्मूला क्या होता है। यू को कैलकुलेट करने के लिए हम फार्मूला अप्लाई करते हैं N one into N two. N one क्या है, number of items in set one आप कह सकते हैं, N two number of items in set two plus within bracket N one into N one plus one और टोटल को डिवाइड करते हैं हम टू से और ब्रैकेट क्लोज और उसके बाद minus summation of R one. R one यहाँ पे हमारा क्या है, R one sum of rank of smaller sample. इसी तरीके से हम निकालेंगे यू डैश। यू डैश में क्या होगा, same N one into N two plus जहाँ पे एन वन था उसके जगह पे हम यहाँ पे एन टू, क्योंकि यू डैश निकाल रहे हैं, और ब्रैकेट में फिर N two plus one total को डिवाइड करेंगे टू से और फिर इसको माइनस करेंगे summation of R two. R two है sum of rank for larger sample. ये फोर स्टेप्स कंप्लीट करने के बाद हमारा स्टेप होता है फाइव, जिसमें हम क्या करते हैं, हमारे पास टेबल एच होता है, mann whitney u test का टेबल एच होता है, उसमें हम चेक करते हैं। ये चेक करने के बाद हम ये देखते हैं कि there is a significant difference if the observe value is equal to और लेस देन the table value, तो हम ये बोलेंगे कि there is a significant difference between two groups. Next step, step six, जो कि लास्ट स्टेप होता है, ये स्टेप्स होता है to translate the results of the test back in the terms of experiment. तो लास्ट हमारा जो स्टेप होता है वो ट्रांसलेशन का होता है, जो भी हमने यहाँ पे किया है उसको ट्रांसलेट करेंगे। तो चलिए अब स्टेप्स तो मैंने बता दिया, अब एक एग्जांपल आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। यहाँ पे एक हमारा एग्जांपल है assessment centre rating by two teams, और जो रेटिंग्स है वो रेंडमली असाइन किए गए हैं टीम्स को। तो देखिए हमारे पास यहाँ पे दो टीम है, टीम ए और टीम बी। अब दोनों के यहाँ पे scores गिवन है। देखिए यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है seventy two, sixty seven, eighty seven, ऐसे scores गिवन है और टीम बी के लिए भी scores हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये टीम ए के लिए यहाँ पे ट्वेल्व scores गिवन है और टीम बी के लिए यहाँ पे एक ज़्यादा है, थर्टीन scores हैं। तो इसको रैंकिंग, सबसे पहले हमारा काम होता है रैंकिंग करना। तो रैंकिंग करने के लिए हम क्या करते हैं, जो भी scores गिवन है, यानी कि इसमें बारह हैं, इसमें तेरह, टोटल पच्चीस, इसको हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में पहले लिख लेंगे। मैं यहाँ पे आपको करके दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जैसे इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया कुछ आइटम्स को मैंने, यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं। और इसी तरीके से आपको रैंकिंग करनी है कि कौन सा आइटम किस रैंक पे है। जैसे फोर्टी थ्री का वन रैंक हो जाएगा, forty six, two, three, four, five, six, seven, ऐसे रैंकिंग आप सारे आइटम्स को ऐसे अरेंज करके रैंकिंग कर लेंगे। और जो scores यहाँ पे लिखा हुआ है उसके सामने जो भी रैंक है वो आप रैंक यहाँ पे सामने लिख देंगे। जो भी यहाँ पे टीम ए के लिए scores के सामने जो रैंक है वो यहाँ पे लिखेंगे आप, और रैंक टू ये टीम बी के कॉलम में लिखेंगे आप। नेक्स्ट स्टेप हमारा होता है जो भी रैंक आए हैं दोनों ग्रुप के उसका सम कर देना। तो यहाँ पे आप देखिए रैंक वन में ये टोटल जितने भी हैं इसका सारा सम करके हमारा आ गया 148 और रैंक टू वाले में 177। तो ये स्टेप टू है। फर्स्ट स्टेप था हमारा रैंक निकालना सारे आइटम्स का, और सेकंड स्टेप में हमने क्या किया, जो भी दोनों ग्रुप्स के रैंक आए हैं उसको हमने सम करके नीचे लिख दिया। अब थर्ड स्टेप होता है यू कैलकुलेट करने का। अब यू कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला मैंने पहले बताया, यू कैलकुलेट करने के लिए होता है N one N two plus N one into N one plus one, total को डिवाइड करेंगे टू से minus summation of R one. तो एन वन, एन वन कितना है हमारा, इसमें कितने आइटम्स हैं, टीम ए में ट्वेल्व आइटम्स हैं और टीम बी में थर्टीन आइटम्स हैं। तो एन वन हमारा ट्वेल्व हो जाएगा, एन टू थर्टीन हो जाएगा। फिर यहाँ पे ब्रैकेट में एन वन है तो twelve, N one plus one, twelve plus one, total को टू से divide minus R one, summation of R one हमारा क्या है वन फोर्टी एट। तो यहाँ पे वन फोर्टी एट। अब सॉल्व करेंगे इसको, twelve into thirteen one fifty six plus, अब पहले यहाँ ब्रैकेट सॉल्व करते हैं तो twelve plus one thirteen, thirteen into twelve one fifty six, total को डिवाइड करेंगे टू से seventy eight minus one forty eight. अब इसको सॉल्व करके हमारा आ गया एटी सिक्स, तो हमारा यू आ गया एटी सिक्स। अब कैलकुलेट करेंगे यू डैश। यू डैश में ऐसे प्रोसीजर अपनाएंगे, बस एन वन जहाँ पे यूज़ किया था वहाँ एन टू यूज़ करेंगे। अब N one into N two twelve into thirteen और एन टू यहाँ पे थर्टीन है, thirteen into thirteen plus one, total को टू से divide minus summation of R two. Summation of R two क्या था वन सेवेंटी सेवन, तो वन सेवेंटी सेवन इसको जब हम सॉल्व कर लेंगे तो आ जाएगा सेवेंटी। अब हमारे पास यू आ गया एटी सिक्स, यू डैश आ गया सेवेंटी। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होता है, to determine the significance of U. U का सिग्निफिकेंस हम डिटरमाइन करेंगे। वो कैसे करेंगे, सबसे पहले ये डिसाइड करना होगा कि क्या हम वन या टू टेल डिसीजन बना रहे हैं। सेकंड, हमें कंपेयर करना होगा smaller value of U to the appropriate critical table value for N one and N two. अब टेबल वैल्यू से कैसे इसको कंपेयर करते हैं ये मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, बाकी टेबल आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा। जो एच टेबल मैंने पहले बताया कि इसके लिए एच टेबल की ज़रूरत होती है, तो टेबल एच आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें आप देख सकते हैं कि स्मॉलर वैल्यू जो आपका आया है यू का, तो Critical Values उसमें क्या है। अगर ऑब्जर्व्ड यू स्मॉलर है टेबल वैल्यू से तो रिजल्ट सिग्निफिकेंट है। तो चलिए मैं बताता हूँ टेबल से इसको कैसे देखेंगे एच टेबल में। तो इसके लिए ये टेबल इंटरनेट पे अवेलेबल है, आप भी सर्च कर सकते हैं। मैं इसमें आपको दिखा देता हूँ। Critical वैल्यू हमें किसकी चेक करनी है, U for N one equal to twelve और N two equal to thirteen. तो इसमें हम चेक करेंगे alpha equal to zero point zero five level of significant. इस रो में हम चेक करेंगे एन वन हमारा ट्वेल्व है और एन टू हमारा थर्टीन है। तो चलिए देखते हैं, ये इंटरनेट पे एक टेबल है, आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो एन वन ट्वेल्व और एन टू थर्टीन। तो एन टू यहाँ पे देखिए थर्टीन ये है और एन वन ट्वेल्व, ट्वेल्व में कौन सा आ रहा है, तो हमारी वैल्यू क्या हो गई थर्टीन और ट्वेल्व के लिए फोर्टी वन। तो यहाँ पे हमारा क्या हो गया, alpha equal to zero point zero five पे फोर्टी वन हमारी क्रिटिकल वैल्यू हो गई। तो अब इसमें हम ये देख रहे हैं कि since the smaller obtained value of U, जो हमने जो यू वैल्यू कैलकुलेट किया उसमें स्मॉलर कौन सा आया, फर्स्ट तो हमारा एटी सिक्स आया था बट दूसरा वाला सेवेंटी, तो छोटे वाले को हमें कंसिडर करना है। यू डैश हमारा सेवेंटी था जो कि लार्जर है टेबल वैल्यू से, टेबल वैल्यू हमारी फोर्टी वन है, उससे बड़ी है ये वैल्यू, तो null hypothesis को हम एक्सेप्ट करेंगे और ये कंक्लूड करेंगे कि there is no significant difference in the ratings given by two assessment teams. तो ये हमने बात की mann whitney u test के बारे में और हमने जाना क्या क्या स्टेप्स होते हैं इसके न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने में और एक एग्जाम्पल भी हमने इसमें सॉल्व करके देखा। तो आप इसी तरीके से बाकी एग्जाम्पल्स को लेके प्रैक्टिस कर सकते हैं और कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं अपना डाउट, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.